हम दो हमारे दो 1970 में इंद्रगान्दी की सरकार ने नारा दिया था मक्सद था जनसंक्या को नियंतरिंट करना उसके बाद जो गदम उठाए गए उसके बारे में आज हम बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे स्वामी प्रेमनंद के एक बयान के बारे में जो सुर्ख्यों में है पंचायती अखाड़ा श्री निरंजनी के महामंदेश्वर स्वामी प्रेमनंद महराज ने उजैन में भागवत कथा को बाचते समें एक बयान दिया तमाम महिलाएं दर्शकों में थी उनके भक्तों में श्रोताओं के तोर पर मौझूद थी जब उन्होंने मंच से कहा कि हिंदू महिलाओं को ये सही वक्त है जब ये फैस्ता लेना चाहिए कि उन्हें चार बच्चों को जन्म देना चाहिए जी हाँ दो नहीं चार चार बच्चों को हिंदू महिलाओं जन्म दे क्यों इसके पीछे उनका तर्ख था कि वो वक्त चला गया जब हम आबादी को नियंत्रित करने के बारे में सोचे अगर हम चाहते हैं कि हिंदूस्तान हिंदूस्तान रहे तो फिर हिंदू महिलाओं को चार बच्चे पैदा करने चाहिए आगे उन्होंने उन तमाम शंकाओं का जवाब देते वे कहा जिसमें ये कहा जाता है कि इस सर्चार को हम आगे बढ़ाएंगे एक एक आदमी के कितने पुत्र होते थे भागवत में लिखाएगा 60,000 और अब एक जानदा से जानदा दो परंतु आज इस बात की चिंतन और चिंता करने की आविश्यक्ता है इस भारत बर्च को अगर हिंदुस्तान बनाना है तो हमारी माताओं को एक नहीं कम चे कम एक परिवार में चार चार पुत्र होना चाहिए तो स्वामी प्रेवननन माहराज ने कहा कि मैं सभी को चेता आता हूँ कि अगर चाहते हो कि हिंदुस्तान हिंदुस्तान की तरह रहे तो फिर हिंदु महिलाएं 4 चार बच्चे को जन्म देए ऐसा रोने क्यों कहा, उन्होंने धर्म विशेश का डर दिखाते वे कहा, कि उनकी आबादी लगातार बढ़ती जा रही है, उनकी धर्म की महिलाएं बच्चा पैदा करने समय, ये नहीं सोचती कि उन्हें कितने बच्चे पैदा करने हैं, उनके धर्म में आज भी कई ज्याद दूर नहीं जब बहुसंख्यक आबादी आने कि हिंदू इस देश में अलपसंख्यक हो जाएगा, उन्होंने अलग-अलग राज्यों में जिससरा से जनसंख्या में परिवर्तन देखने को मिल रहा है, उसका भी हवाला दिया, लेकिन ये वक्त ये सोचने का भी है, जब 1970 म ये कहा गया कि हम दो हमारे दो, और आज के दौर में महंगाई को देखते हुए, ये कहा जा रहा है कि बच्चा एक ही अच्छा, क्योंकि उसके पालन पोशन को लेकर परिवार के गुजर बसर में तमाम तरह के आर्तिक संसादनों का हमें खयाल रखना पड़ता है, और सिर् तरक संगत है, इसको लेकर सभी के अपने अपने पक्ष हैं, लेकिन यहां जिक्र करना जरूरी हो जाएगा, 2019 में जो प्रधान मंत्री मोदी ने जनसंख्या नियंतरन को लेकर बयान दिया था, उसका मैं यहां पर जिक्र कर रही हूँ, और उसमें प्रधान मंत्री मोदी न अनेक नए संकट पैदा कर सकता है प्रधान मंत्री ने 2019 में मंच से इस बात को लेकर चिंता व्यक्त की थी और ये चिंता सही भी है क्योंकि आज भारत देश की आबादी चीन की आबादी को पीछे छोड़ चुकी है याद होगा आपको कि चीन ने एक समय में अपने यहाँ वन चायल पॉलिसी लागू की थी 30 साल तेक वो पॉलिसी रही लेकिन अब चीन ने अपने उस पॉलिसी पर रोल बैक कर लिया है चीन की चिंता यह है कि उनके हाँ जादा जो आबादी है वो बूरी आबादी है ऐसे में चीन अपने हाँ के कपल्स को बच्चे पैदा करने के लिए जादा बच्चे पैदा करने के लिए मोटिवेट कर रहा है लेकिन भारत में क्या ऐसा तरकसंगत है क्योंकि भारत में जो middle class है वो पहले से ही कई तरहां की आतिक मजबूरियों के बोज में दबा हुआ है उपर से फिर अगर हम धर्म के अगर तुलना करते हैं तो ऐसे में यहां पर सवाल यह उठता है कि हिंदू महिलाओं को यह कह देना कि आप चार बच्चे पाइदा कीजे दो हम पालेंगे दो आप खुद पालिए यह कितना तारकिक है यहां पर सवाल तमाम जो महिलाओं वहां पर बैठी थी उनको लेकर भी उठाय जा रहे हैं यह कहा जा रहा कि उनमें से किसी भी महिलाने इस बात को लेकर हामी नहीं भरी तो फिर क्यूं धर्म विशेश का डर दिखाया जा रहा है सियासी वार पलट वार इन तमाम चीज़ों को लेकर हावी है लेकिन यहां पर जिक्र करना होगा एक ऐसी पॉलिसी को लेकर भी तो जनसंख्या नियंतरन कानून की हम बात करते हैं भारत की अंदर जनसंख्या नियंतरन को लेकर सक्त कानून हो सक्त कदम उठाये जाए ये बहस रुबाट चुरती है लेकिन ये बहस कहाँ पिछड़ जाती है ये बहस पिछड़ जाती है धर्म के मौचे पर आकर क्यूंकि हिंदू मुसलमान जैसे ही हम जंसंक्या नियंतरन की बात करते हैं पूरी बहस हिंदू-मुसलमान की एर्दगत हो होने लगती है ऐसे में मुस्लिम समाज के लोग अपने धर्म की नीतियों का हाला देते वे कहते हैं कि जन संक्या नियंतरन कानून या सकती से कदन को उठाए जाना कहीं से भी सही नहीं है अगर हम बात करें तो आरेसस जो है वो लगातार इस बात को लेकर मोधी सरकार को दबाव बनाता रहा है या कहता रहा है कि जन संक्या नियंतरन कानून होना चाहिए हम बात करते हैं कि जन संक्या नियंतरन की जो मांग है वो बहुत पुरानी है लेकिन जब जब इस पर कानूनी अमलजामा पहनाने की यानिकिसे जब इंप्लिमेंट करने की कोशिश की गई तब तब यहाँ पर अर्चने सामने आती रही है 2019 में जनसंख्या विनेमन विधेक लाया गया था इसके तहर्ट दो से ज़्यादा बच्ची पाइदा करने पर सजा और सरकारी योजनाओं के लाप से वंचित करने का प्रस्ताव रखा गया था ये एक प्राइविट मेंबर बिल था इसे आरसे सनेता और बीजेपी के सांसद राकेश सिना ने राजसभा में पेश किया था लेकिन इस बिल का क्या हुआ? जम कर विरोध हुआ और इस बिल को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया आजादी के बाद से करी 35 बार जनसंख्या नियंतरन को लेकर बिल पेश किया गया है लेकिन हर बार बहस के बाद बिल थंडे बस्ते में डाल दिया जाता है यानि कि बिल को अमली जामा नहीं पिनाया जा सकता है अगर हम स्वामी पिमान की महराज के बयान की बात करें तो ये पहली बार ऐसा नहीं है इससे पहले भी कई धार में गुरूओं ने इस दिशा में बयान दिये हैं और हर बार यही कहा है कि हिंदू महिलाएं बाकी धर्मों की महिलाओं के मुकाबले में कम बच्चे पैदा कर रही है या उनकी जो चौइस है जो उनकी पसंद है वो दो या दो से कम एक बच्चा पैदा करने की हो गई है इसको लेकर शारिक शमताओं के साथ साथ फिगर को लेकर भी यहां पर कमेंट किया गया है और अब एक बार फिर से यह बहस शिरू हो गई है एक्सपर्ट क्या कहते हैं वो भी हम एक बार देख लेते हैं जो एक्सपर्ट कहते हैं कि देश में जनसंख्या नियंतरन कानून की नहीं बलकि आर्थिक विशंता को कम करने के आविश्रक्ता होती है sources और resources का सही तरीके से इस्तिमाल नहीं हो पा रहा है लेकिन जब बात आती है कुद्रतित resources के इस्तिमाल की तो वहाँ पर बहुत सीमित संसाधन हमारे पास है तो ऐसे में अगर जनसंख्या को बढ़ावा दिया जाएगा अगर हर धर्म के लोग आकर ये कहेंगे कि जादसाधन बच्चे बादा करें तो फिर उन बच्चों के लिए हम संसाधन कहां से लेकर आपाएंगे तो एक बार फिर से ये पूरी जो बहस है वो सियासत के इर्दगर्द सिमर्ती भी दिखाये दे रही है कौन समर्थन कर रहा है, कौन इसके मुखालफत कर रहा है यस अभी की अपनी-पनी सियासी रोटियों के हितको साधने के संदर्ब में देखा जा रहा है लेकिन यहाँ पर आप क्या सोचते हैं आप दर्शक होने के नाते एक आम व्यक्ति आमनागरिक होने के नाते अपनी राय हमें जरूर दीजेगा